Hello students, welcome to the pnt coaching classes, learn easily and smartly. तो आज हम देखने वाले एक क्वेश्चन जिसमें बोला गया है what is water scarcity and what are its main causes. Scarcity यानी कि कमी, तो पानी की कमी क्या है एंड what are यानी कि क्या है इसके मेन कॉजेज यानी कि कारण। तो मेन क्या कारण है जिसके वजह से पानी की कमी हो रही है। तो चलिए देखते हैं इसके आंसर को। शॉर्टेज यानी कि कमी होना, ओके, तो पानी की कमी होना एज कंपेयर टू यानी कि किसकी तुलना में, उसकी डिमांड, जितनी उसकी डिमांड है यानी कि लोगों को जितनी पानी की जरूरत है तो उतना पानी जो है वो नहीं है, तो उसकी तुलना में पानी जो है वो शॉर्टेज है, कम है। तो कुल मिलाकर के जितनी पानी की डिमांड है उतना अगर पानी नहीं है, उससे कम है, शॉर्टेज है, तो उसको बोलते हैं water scarcity. तो इसके जो मेन रीजन, जो मेन कारण है वो नीचे बताए गए हैं। तो चलिए देखते हैं वन बाय वन की कौन से कारण है जिसके वजह से पानी की कमी है, water scarcity है। तो फर्स्ट रीजन है water resources जो कि अवेलेबल है। वाटर रिसोर्स यानी कि जहां से हमको पानी मिलता है उसको हम बोलते हैं water resources. तो water resources जो अवेलेबल है, जो प्रेजेंट है, वो वेरी करते हैं। वेरी करते हैं यानी कि बहुत चेंज होते रहते हैं। तो चेंज होने का मतलब है कि हमको उन प्लेसेस से जहां से पानी मिलता है उसमें या तो पानी कभी अवेलेबल रहता है तो कभी अवेलेबल नहीं रहता है। इसके अलावा ओवर स्पेस यानी कि किसी स्पेस पे पानी मिलता है तो किसी स्पेस पे नहीं मिलता है। एंड टाइम, टाइम के हिसाब से यानी कि किसी टाइम पे हमको वो पानी मिलता है तो किसी टाइम पे नहीं मिलता है। तो ये मेनली किस कारण से हो रहा है, ड्यू टू यानी कि कारण। तो ये मेनली किस कारण से हो रहा है, क्योंकि सीजन और एनुअल प्रेसिपिटेशन में वेरिएशन है, चेंजेस है। अब ये सीजनल यानी कि सीजन भी अलग-अलग होते हैं, किसी सीजन में बारिश नहीं होती है, किसी सीजन में बारिश ज्यादा हो जाती है। इसके अलावा एनुअल प्रेसिपिटेशन यानी कि एनुअल यानी कि पूरे एक साल में जो प्रेसिपिटेशन है यानी कि जो बारिश है, प्रेसिपिटेशन यानी कि बारिश, तो साल भर में बारिश जो है वो भी एक जैसे नहीं होती है, उसमें भी वेरिएशंस यानी कि चेंजेस देखने को मिलते हैं। तो मेनली सीजनल और एनुअल प्रेसिपिटेशन में वेरिएशन है, चेंजेस हैं, इसी कारण से हमको किसी स्पेस में और किसी टाइम पे पानी ज्यादा मिलता है तो कभी कम मिलता है। तो इन समरी कि यहाँ पे पूरे साल भर में बारिश एक जैसे नहीं होती है, तो ये भी एक रीजन है कि पानी की कमी हो जाती है। जिस साल पानी की बारिश कम होगी उस साल पानी की कमी हो जाती है। सेकेंड रीजन है, मोस्ट केसेस में, अक्सर केसेस में ये देखा गया है कि जो water scarcity है, पानी की जो कमी है, उसका जो मेन कारण होता है, कॉज यानी कारण, तो जो मेन कारण होता है ओवर एक्सप्लॉयटेशन। ओवर एक्सप्लॉयटेशन यानी कि बहुत ज्यादा पानी को वेस्ट करना, ओके, बहुत ज्यादा पानी को वेस्ट किया जाता है जबरदस्ती। नेक्स्ट है एक्सेसिव यूज। एक्सेसिव यानी कि बहुत ज्यादा यूज किया जाता है वाटर को।
एंड इसके अलावा इस वाटर का अनइक्वल एक्सेस है। अनइक्वल यानी कि सभी को उस पानी को यूज करने की सेम परमिशन नहीं है। एक्सेस यानी कि परमिशन, तो इक्वल परमिशन नहीं है, वो भी अलग-अलग सोशल ग्रुप्स में यानी कि समाज के ग्रुप्स में अलग-अलग तरीके से अलग-अलग परमिशन है इन वाटर को यूज करने के लिए। जैसे कि जो रिच सोशल ग्रुप होते हैं, अमीर समाज होता है जिनके पास पैसे ज्यादा होते हैं, तो वो पैसे से पानी खरीद करके उसको बहुत ज्यादा यूज करते हैं या फिर वेस्ट करते हैं। तो इस तरीके से इक्वल एक्सेस नहीं है उस वाटर का डिफरेंट डिफरेंट समाज के ग्रुप्स के अमोंग यानी कि बीच में। नेक्स्ट रीजन है कि ये जो वाटर की स्केर्सिटी होती है, पानी की कमी होती है, ये एक्चुअली रीजन हो सकता है किसके पीछे का, लार्ज एंड ग्रोइंग पॉपुलेशन, यानी कि जो पॉपुलेशन है, जो जनसंख्या है, वो बहुत तेजी से ग्रो करते जा रही है, बढ़ते जा रही है और बहुत ज्यादा हो गई है। जैसे जैसे पॉपुलेशन बढ़ेगी तो लोग बढ़ेंगे, लोग बढ़ेंगे तो सभी को पानी चाहिए। अब सभी को पानी चाहिए तो पानी तो कम पड़ेगा ही, तो ये भी एक रीजन है। तो जैसे जैसे पानी की डिमांड बढ़ते जाएगी, ग्रेटर यानी कि बहुत ज्यादा डिमांड होगी पानी की, तो उससे कॉन्सिक्वेंट होगा, नुकसान होगा। नुकसान क्या होगा कि अनइक्वल एक्सेस यानी कि अनइक्वल परमिशन या अनइक्वल एक्सेस मिल जाएगा लोगों को। अनइक्वल एक्सेस का मतलब होता है कि सभी को एक जैसे पानी नहीं मिलेगा। जो रिच होगा, जिसके पास पैसे ज्यादा होंगे, उसको पानी पहले मिलेगा। जो गरीब है, जो पुअर है, तो उनको पानी कम मिलेगा या फिर लेट मिलेगा। तो ये अनइक्वल एक्सेस हो जाएगा। तो ये सबसे बड़ा नुकसान है, कॉन्सिक्वेंट है कि अगर पानी की डिमांड ज्यादा होते जाएगी तो अनइक्वल एक्सेस मिलेगा इस पानी का। नेक्स्ट रीजन है एवर यानी कि हमेशा, जैसे अभी देखा जा रहा है कि नंबर ऑफ इंडस्ट्रीज, जो ये कारखाने और जो इंडस्ट्रीज वगैरह, फैक्ट्री वगैरह हैं, ये इंक्रीज होते जा रहे हैं, बढ़ते जा रहे हैं, जिसके वजह से एक प्रेशर एग्जर्ट फील किया जा रहा है, प्रेशर देखा जा रहा है। एग्जर्टेड यानी कि डालना या लगाया जाना, तो एक प्रेशर लगाया जा रहा है या एक प्रेशर पड़ रहा है किस चीज पे, एग्जिस्टिंग फ्रेश water resource. तो हर वो जगह जैसे कि रिवर हो गया या फिर अंडरग्राउंड वाटर हो गया, तो जहां से हमको पानी मिलता है उसको हम बोलते हैं रिसोर्स। तो फ्रेश water resources पे जो एग्जिस्टिंग है पहले से है, उनमें प्रेशर दिखाई दे रहा है कि बहुत ज्यादा पानी निकाला जा रहा है या बहुत ज्यादा पानी जो है वो यूज किया जा रहा है, तो इसके वजह से भी पानी की कमी हो गई है, तो ये भी एक रीजन है। तो in summary for this point की जो नंबर ऑफ इंडस्ट्रीज है वो बढ़ते जा रही है, जिसकी वजह से जो पहले से फ्रेश वाटर के जो रिसोर्स है उन पे प्रेशर बढ़ते जा रहा है। नेक्स्ट रीजन है तो इन सिटीज यानी कि शहरों में देखा गया कि जो पंपिंग डिवाइस होते हैं, जैसे कि बोरिंग खोद लेना, हैंडपंप खोद लेना, तो इनको बोलते हैं पंपिंग डिवाइस। तो पंपिंग डिवाइस को सेटअप किया गया है, लगाया गया है ताकि जो वाटर की नीड है, जो पानी की ज़रूरत है, उसको मीट किया जाए यानी कि पूरा किया जाए, जिसके वजह से, जिसके कारण इन water resources को बहुत ज़्यादा एक्सप्लॉइट किया जा रहा है, यानी कि बहुत ज़्यादा पानी को वेस्ट किया जा रहा है, एंड जिसके वजह से डिप्लेशन यानी कि कमी देखने को मिल रही है पानी की। तो यही रीज़न है कि पंपिंग डिवाइसेस को बड़े-बड़े शहरों में जो है वो सेटअप किया जाता है और जितना पानी चाहिए उतना यूज़ कर लेते हैं वो, जिससे कि पानी की कमी देखने को मिलती है। तो ये सारे रीज़न थे water scarcity के। आई होप स्टूडेंट्स आपको क्लियर हो गया होगा। अगर आपको हमारी वीडियो से कुछ भी सीखने मिला या नॉलेज मिला तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड वीडियो को लाइक ज़रूर करें। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।